नमस्कार किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि ये हमारे जो भी NPK आते हैं सोयाबीन की क्रॉप में यूज़ करने के लिए, जैसे कि NPK 19 19, 13 0 45, 0 52 34 और 0 0 50 को हमें सोयाबीन की कौन सी स्टेज में देना चाहिए जिससे कि हमारी सोयाबीन की फसल में अच्छे से ग्रोथ हो सके और अच्छे से कार्य करे और इसके देने से सोयाबीन में क्या फ़ायदा होता है। क्योंकि हमारे बहुत से किसान भाइयों को प्रॉपर नॉलेज नहीं होने की वजह से वो समझ नहीं पाते हैं कि उसमें क्या क्या पोषक तत्व है और उसे किस समय देना चाहिए। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि यह इसी प्रकार है जिस पर अगर हमको पानी की प्यास लग रही है और हम खाना खाएंगे तो वो पानी की प्यास नहीं बुझा सकता है। तो इसलिए सारे नॉलेज इस वीडियो में मिलने वाला है। तो यदि आपने अभी तक वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर करें ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। और आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही आगे खेती बाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट जानकारी इस चैनल पर शेयर करते हैं। तो किसान भाई, सबसे पहले बात करते हैं सोयाबीन की क्रॉप में शुरुआती अवस्था में NPK 19 19 की। तो इसका सही समय करने का प्रयोग के बारे में बात करें तो इसको पौधे की ग्रोथ के लिए शुरुआती स्टेज में दिया जाता है, यानी कि लगभग 10 दिन से लगा करके हमारी सोयाबीन की क्रॉप 20 से 25 दिन की अवस्था में होती है उस समय देते हैं। और जब हम अपनी सोयाबीन की क्रॉप में हर्बिसाइड का प्रयोग करते हैं खरपतवार नियंत्रण के लिए, उस समय हमारी सोयाबीन की ग्रोथ कुछ दिनों के लिए रुक जाती है, तो उसको भी पौधे को रिकवर करने के लिए भी NPK 19 19 का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें तीनों के पोषक तत्व समान मात्रा में होते हैं, नाइट्रोजन उन्नीस परसेंट, पोटास उन्नीस परसेंट तथा फास्फोरस उन्नीस परसेंट। और इसमें यदि हमारे खेतों में ज़्यादा पानी गिरता है और सोयाबीन गलने की समस्या होती है तो उस समय भी NPK 19 19 बहुत ही शानदार काम करता है। अब बात आती है कि 13 0 45 का प्रयोग सोयाबीन में कब करना चाहिए। तो 13 0 45 में नाइट्रोजन तेरह परसेंट तथा फास्फोरस की मात्रा जीरो परसेंट होती है और पोटास की मात्रा पैंतालीस परसेंट होती है। इसका प्रयोग आपको फूल, जब आपकी सोयाबीन की फसल में मोगरा तथा फूल आते हैं उस समय इसका प्रयोग होता है, क्योंकि तेरह जीरो पैंतालीस के प्रयोग करने से आपकी सोयाबीन में जो फूल आते हैं उनको गिरने से बचाता है तथा फूल की अच्छे विकास तथा फूल की बढ़वार के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। अब बात आती है कि सोयाबीन की क्रॉप में आपको जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करना चाहिए तो और इसके क्या फ़ायदे हैं। तो इसमें केमिकल कंटेंट बावन परसेंट फास्फोरस होती है तथा चौंतीस परसेंट पोटास होती है। तो जो बावन परसेंट फास्फोरस होता है वो इसका प्रयोग फलियों के निकलते समय इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जब फलियां निकलती होती है उस समय फास्फोरस की मात्रा पौधे में देते हैं, उससे जड़ का विकास अच्छा होता है, जिससे जड़ के विकास होने से पौधा भोजन अच्छे से बना पाता है और अंदर से ज़मीन से माइक्रोन्यूट्रिएंट लेता है पौधे को, और जिससे कि फलियां का फलियां संतुष्ट होती है तथा उनको सही प्रकार से भोजन मिल पाता है, तो दाने का आकार सही बनता है और जो पोटास होता है, वो दोनों मिलाकर अच्छी फलियों की वृद्धि तथा उनमें दानों की संख्या बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब बात आती है कि सोयाबीन की क्रॉप में जीरो जीरो पचास का प्रयोग कब करना। तो जीरो जीरो पचास का प्रयोग सोयाबीन के क्रॉप में आपको जब हमारी सोयाबीन की फसल में फलियां पूर्ण रूप से दाने अंदर चले जाते हैं, दाने आ जाते हैं फलियों के अंदर, उस समय इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यह सोयाबीन के क्रॉप में दाने को चमकीला बनाने के लिए तथा सोया अच्छे से दाने का कलर बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और सोयाबीन के उत्पादन में भी वृद्धि होती है। आपको इस वीडियो में बताए गए तीन से चारों प्रकार के npk को आप सोयाबीन के क्रॉप में सही समय पर प्रयोग करते हो तो आपको इनके फायदे भी मिलने वाले होते हैं। आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो अपने अन्य किसान दोस्तों के साथ जानकारी को शेयर ज़रूर करें और आप और आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।